एक राइटर एक वैम्पायर लटकी की प्यार में पढ़ता है पर प्रॉलम तो भाई जब इस वैम्पायर लटकी की सिस्टर इसी राइटर को रिजाने की कोशिश करती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको तो किस आप दे डैम यह हॉलूर वैम्पायर स्टोरी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर देजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और एक बड़े से घर में हम हमारी मैन कैरेक्टर जोआना को देख सकते हैं वो आज रात एक रोमेंटिक मूवी देख रही थी उसे बहुत ही अकेला महसुस होता है सुबा होने पर घर में बलड पड़ा हुआ था उसकी मेड़ वहाँ पर आई जो इसे पोश लेती है इसके बाद अगले देन वो फिर से मूवी लेने के लिए एक स्टोर में गई यही पर उसकी नजर पाउलो से मिली जो हमारा और एक मेन कैरेक्टर है पाउलो को भी जोआना बहुत अच्छी लगी थी बाहर बारिश आ रही थी तो जोआना घर जाने के लिए जरा वेट करती है तब पाउलो ने उसे अप्रोश किया उसे ड्रिंग के लिए बुशता है यह दोनों ड्रिंग के लिए आए और एक दुसरे वो जानने लग है पाउलो एक्च्छल में एक स्क्रीन राइटर है वो अच्छे से राइट कर पाए इसलिए एक डिस्टिंग टाउन में वो आया हुआ है जोआना कहती है कि मैं पोईटरी ट्रांसलेट करने का काम करती हूँ उसे एक रियर स्किन कंडिशन है जिस वज़े से वो सनलाइट में बाहर जा नहीं सकती उसे दिन बर घर में काम करना पड़ता है ये दोनों फिर जोआना के घर पर आकर टीवी देख रहे थे थोड़ी दिर में पाउलो जोआना को किस करने लग गया जोआना ने रियलाइस किया कि बहुत बड़ी गल्दी होगी उसने उसे रोक लिया जाने के लिए कहा पाउलो गयता है मैं तुम्हें फिर से कॉल करूंगा जोआना को पाउलो को इस तरीकी से जाने देना पड़ा तो इसके लिए वो बहुत रोती है अगली दिन पाउलो ने जोआना के घर पर कॉल किया जो मेड ने उठाय हुआ था पाउलो ने जोआना के लिए मैसेज दिया कि आज रात वो एक बार में उसका वेट करेगा उसने बहुत देर तक उसकी वेट की पर वो आई ही नहीं दारेक्ली फिर उसके घर पर वो भोच जाता है जोआना डोर पर चेन लगा करी दोर थोड़ा साई खोलती है वो उसे अब भी अंदर आने नहीं दे रही थी पाउलो कहता है तुम्हें जो भी बिमारी है हम सारा कुछ फिगर आउट कर सकते हैं प्लीज मुझे अंदर आने दो जोआना उसे अंदर नहीं आने दे रही थी यह बाहर से उसे किस करने लगता है किस करते करते पाउलो का लिप पर उसने पाइट कर दिया यह बहुत ही डेंजरस बाइट था और जोआना ने पाउलो को घर जाने के लिए कहा अगली दिन सूपर शॉप में दोनों फेस से एक दुसरे को देखते है जुआना यहाँ से चली गई अगली रात वो उससे घर पर पहुच गया था आज राज जुआना ने उसे अंदर आने दिया वो जुआना को फिगर आउट कर नहीं पा रहा था जुआना ने कहा मेरे पास आओ उसने उसे अपने दिल पर हाथ रखने के लिए कहा गयती है मुझे हार्ट ही नहीं है मैं सनलाइट में कही बाहर नहीं जा सकती मैं एक वहमपैर हूँ पाउलो इस बात पर थोड़ा सा वे बिलिव नहीं करता जुआना फिर उसे अपने बेडरू में लेकर आती है यहाँ पर उसने चेंज स्विगरा बांदी हुई थी पाउलो ने उसे बांद दिया और उसे की स्विगरा करने लग गया उसे गलत लग रहा था पर उसे देखना था कि जुआना उसे क्या दिखाना चाहती है वो जब excited होई तो उसके दाद निकल आए थे उसके आखों का color भी बदल गया था पाउलो को finally believe हुआ पर फिर भी वो नहीं डरता जुआना के कव स्विगराव निकाल देता है इसके बाद वो उसके साथ intimate होने लग गया तो भी जुआना पाउलो को काट लेती है सुबा होने पर जुआना ने कहा तुम्हारे साथ रहने के लिए में कुछ भी कर सकती थी पाउलो को काटने के बाद वो भी वैंपार बनेगा यह एक वे था उसके साथ वो रह सकती थी अब वो उसे इस वर्ल्ड के बारे में सब कुछ चीज़े सिखाएगी इस घर में इनकी जो मेड है इसे रेर ब्लड डिसॉर्डर है इस वज़े से कुआना को उसका ब्लड टेस्ट करने की अर्ज नहीं होती वो किसी भी हूमन को हट नहीं करती सिर्फ एनिमल के ब्लड पर ही जीती है जोआना ने पावलो से कहा कि हम कभी भी एज नहीं होंगे अगर हमें चोड भी आई तो जल्दी से हील हो जाते है हम हमेशा के लिए एक साथ रह सकते है जोआना पावलो को हंट वेगरा करना सिखा दिया इसी के बैरलल में हम हमारी और एक मेन कैरेक्टर मीमी को देखते है मीमी एक रेकलेस वेंपायर है उसे जो लगता है वो कर डालती है किसी को भी टरन कर दिया किसी भी सिटी में चली गई एक रात अचानक से वो पावलो और जोआना के पास आ गई एक्च्वल में वो जोआना की सिस्टर है जोआना हमेशा मीमी को उसके बिहेवर के लिए बहुत ही हेट करती है मीमी ने आकर का कि एक विक के लिए में यही रहूंगी एक्शुल में जिसगः में ओर रह रहे हैं यो उनका नहीँ है एक वैमपार एक्ट्रेस है उसना उन्हें रहने के लिए जग़ा दी हुई थी रात में फिर यह सब मिलकर बात करे थे एक्शुल में मीमी 5 साल से एक ही जग़ा पर रहे रही थी पर रोगहती है, मेरे फ्रेंड्स सारे लोगों को पता चलने लग गया था इस वज़े से मुझे मुझे मूँ होना पड़ा पाउलो को मिमी से बात कर गर उसे जान कर लगता है कि यह नॉर्मल है पर जौना उसे कहती है कि वो क्रेजी है, तो इस बात में पता चलेगा जौना को इस पर बहुत गुस्सा आगया, उसने एक्ट्रेस को कॉल लगया, कहा कि मिमी यहां रहे नहीं सकती वो आउट आफ कंट्रोले कुछ भी कर सकती है, एक्ट्रेस कहती है कि मिमी ने मुझे बात की थी, वो बदल रही है एक रात पालो जौना को एक रेस्टोर्न में लेकर गया, उसे बता था कि जौना को इस घर में रहना अच्छा नहीं लग रहा इसके बार एक लड़के से मिली उसके साद इन्टिमेट होकर उसे टर्न कर देती है, आजरा जौना और पॉल ने एनिमल की शिकार की थी इसी एनिमल को पाउलो जो बरी कर रहा था तब ही मीमी उसके पास आई वो उसे कहती है जवाना को तुमने बाइट करने दिया तुम ऐसा कैसे कर सकते हो क्या तुमें कुछ mentally problem है मुझे तुम self destructive लगते हो जो उसके लिए बहुत ही attractive है वो यहाँ अपर उसके साथ flood कर रही थी पाउलो से भाड में जाने के लिए कहता है इसके बाद एक रात यह actress के पास एक party में आये हुए थे यहाँ बजवाना पाउलो को सब लोगों से मिलाती है इस party में सब लोग vampire से थे कुछ लोगों को एब vampire के lifestyle अच्छी लगती है तो कुछ लोगों को नहीं यह जब सब मिलकर discuss कर रहे थे तो कुछ लोग कहते हैं कि हमें humans पर हमला करना चाहिए यह world अब हमें belong करता है actress कहती है कि मेरे पास synthetic blood है government हमें supply कर सकती है अब तक किसी भी human को पता नहीं है अगर पता चला तो इन्हें मार डालेंगे इस वज़े से government से कुछ भी बात नहीं कर सकते मिमी इस party से जल्दी घर चली गी वो दो लोगों के साथ जाकर घर में intimate हो रही थी ज़़ ज़वाना घर पर बोजी तो इन लोगों को घर से बाहर निकाल देती है इन दोनों में जगड़ा हो कैया था अब बहुत ही रात हो चुकी थी ये दोनों लोग जो घर से बाहर निकले अब डर रहे थे अचानक से मिमी ने उन पर हमला कर दिया अब वो लोग जब कायब हो गए तो जोना मीमी पर बहुत जादा गुसा हो गए वो से गन्फरेंट करती है कहती कि वो गए कहा मीमी कहती कि वो होस्पिडल में होंगे जोना उस पर चीट रही थी तो मीमी ने डारेटल उसका गला पकड़ लिया कहती है मेरी लाइब से दूर रहो मैं जल्दी यहां से चली जाओंगी अब बहुत दीन हो चुके थे पर पाउलो ने अपने एजन को कॉल नहीं किया था एजन उसके लिए वरी कर रहा था तो उसके टाउन में आ गया हर जगा अब उसने उसे ढूणने की कोशिश की पर कहीं भी ढूणनी पाया फाइनली वो बार में आया बार्टेंडर से बात करता है उसका पता बोचता है एक्चॉल में बार्टेंडर पाउलो को लाइक करती थी इस वज़े से उसे पता था कि पाउलो अब जवाना के साथ रिलिशन्शिप में है ये एज़न जवाना के घर पर बहुचा वो बहुत ही इंपरेस्ट हो जुका था पाउलो से गहता है कि अब मैंने राइटिंग भी स्टार्ट कर दी है एज़न ने जब ये पेज़ेस पड़े तो बहुत ही इंपरेस्ट हुआ ये डिनर पर जवाना से गहता है तुम्हारी वज़े से पाउलो में बहुत सारा चेंज आया है पहले वो किसे से ज़ादा बात नहीं करता था बहुत ही अज़िब सी बुक्स लिखता था अब इस बार उसने बहुत अच्छी बुक्ली की है फाइनली वो इंसानों की तरह लग रहा है वो उन दोनों के लिए बहुत खुश था इनका डिनर हुआ पर एज़न बहुत ही ड्रंक हो चुगा था पाउलो से बुच्छता है कि आज राद में यहीं रुख सकता हो इन्हें कुछ भी प्रॉलम नहीं था राद में अचानक किसी ने एज़न पर हमला कर दिया यह सबना ज़़ाना को आता है सुबा होने पर वो एज़न का रूम देखने के लिए गई तो उसे पता चला कि सबना नहीं था एक्च्छल में उसने एज़न को मारा था वो राद में अपनी अर्जेस को कंट्रोल नहीं कर पाई थी वो यह सारी जगा साफ वेकरा करकर इसे कंट्रोल में ले लेती है पावलो को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलने देती है ज़ाना को लगता है कि मीमी उसके लाइफ में फिर से वापस आई उसे के इंफ्लून्स की वज़े से उसे भी याज़ेस वापस आ रही है मीमी को घर से निकालने के लिए उसने एक्टरेश को कॉल किया वो गया थी कि मीमी किसी को भी टर्न करे है वो बहुत ही रेकलेस है हम उसे इस टाउन में नहीं रहने दे सकते है एक्टरेश ने का कि थोड़े दिनों में मेरा प्ले है वो देखकर यहां से चली जाएगी थोड़ी दिनों की तो बात है यह सारी बाते यहां की सरवन्ट सुन रही थी अब इसके बाद उस एक्टरिस की प्ले की नाइट आई यह प्ले बहुत ही सक्सेस्फूल हुआ था एक्टरिस से मिलने के लिए डीनेजर लड़की बहुत ही एक्साइटेट थी यह मीमी ने देख लिया उससे गहती है कि मैं उस एक्टरिस की फ्रेंड हूँ तु मेरे साथ उसके घर पर चल सकती हो आज कल जाना मीमी को लेकर बहुत ही वरीड थी पाउलो से कहता है कि जाद वरी मत करो जब वो शावर ले रहा था तो अचानक से पीछे से मीमी उसके पास आ गए वो उसे केस करने लगते है उसके साथ वो इंटिमेट हो गए जाते जाते उससे कहती है अगर तु मुझे चाहते नहीं तो मेरे साथ इंटिमेट नहीं होते इसमें गल्दी तुम्हारी भी है ये जुआना से रिवेंज लेने का मीमी का प्लान था इसके बाद नेक सीन में टीनेजर को लेकर मीमी एक्ट्रेस के घर पर आके उन दोनों को उसने इंट्रोरेस करवा दिया एक्ट्रेस इस बात से बहुत गुसा हो गई थी वो मीमी से अकेले में बात करती है कहती है कि मैं 100 years से मैंने किसी भी human को नहीं मा रहा है जैसे जैसे टाइम बीता जाता है तो अपनी अर्च कंट्रोल करना ये बहुत ही hard होता है एक्ट्रेस को इस टीनेजर को देखकर कंट्रोल करना बहुत ही hard था मीमी गहती कि मैं उसे लेकर जाती हूँ मीमी ने टीनेजर को जाने से पहले पानी दिया पर एक लास टुटा हुआ था इस वज़े से टीनेजर इंजोर्ट हो गे बलर देखकर अब एक्ट्रेस अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाई वो इस टीनेजर को मार डाल दिया इसके बाद मीमी ने एक्ट्रेस से गहा इस सब चीजों को में देख लूँगी किसी को भी बता नहीं चलेगा पर सिर्फ तुम इस टाउन में मेरे ले एक घर लेकर दो मीमी हमेशा से यही रहना चाहती थी तो इसलिए उसने प्लान किया एक्ट्रेस को फशा लिया और अब उससे पैसे लेकर वो घर बाय करेगी नेज़डे पाउलो और जवाना यह दोनों अलग सिटी में जाकर अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने वाले थे पर अब पाउलो को बहुत ही गिल्टी महसुस हो रहा था मीमी और उसके बीज में जो भी हुआ इस सब बात तो जवाना को बता देता है वो बैचारी बहुत हर्ट हो कही थी वो बहुत रोई इन दोनों ने इस पर बहुत सोचा जवाना भी फिर कनफेस कर दिया तुमारे एजन्ट को मैंने मार डाला था दोनों मैंसे कोई भी परफेक्ट नहीं यह दोनों अपनी लाइफ एक साहती जीना जाते इसलिए एक दुसरे को उनोंने माफ कर दिया था अब मॉर्निंग में जब मीमी घर आ रही थी तब अचानक से उसके गाड़ी के सामने डियर आ गया इस वज़े से उसका कंट्रोल चला जाता है गाड़ी एक पेरिसे डख रहा है और वो बहुत जादा इंजोर्ड हो गई थी अगर वो पूरी तरीके से सुबा होने से पहले घर पर नहीं बोची तो उसकी स्कीन बर्न करने लगेगी पर अपनी चोटो की वज़े से वो कुछ भी करनी पाती सनलाइड की वज़े से उसकी स्कीन पर बर्न आने लगे थे वो क्रॉल करते करते घर आने की कोशिश करती है पर रस्ते में उसे उनकी मेड मिली मेड वेजवाना की बाते सुनी थी उसे बता था कि मी में एक बहुत इखटेवा एंपायर है वो इनोसन हुमन को मार डालती है इस वज़े से उसने उसकी कोई भी हेल्प नहीं की इसके ओपोजिट में मेड ने मिमी को मार कर उसकी बॉड़ी बैग्स में भरती इसके बाद पावलो और जवाना ये अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक अलग सी सीटी में चले गए ये जैसे भी है वैसी इन दोनों ने एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लिया है इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्लेशन अच्छा रगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा ये बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दवने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया